Hallo, mein Mäuschen.
कैस्टीन हेनिंग के घर मेहमान आए हैं, उनकी बेटी निकोल और नातिन मीरा। वे आमतौर पर बच्चों से किए वायदे को निभाने की कोशिश करती हैं।
Was hast du in der Kita heute gemacht? Die kann nicht stehen doch. Ne?
दूसरे अपॉइंटमेंट पर पहुँचना उनके लिए अक्सर मुश्किल होता है।
Hallo. In unpassenden Momenten kriegt man die Kopfschmerzen.
प्रतिकूल घड़ियों में सिरदर्द शुरू हो जाता है।
Das, das ist eben das Schlimme.
ये बड़ी मुश्किल है।
Dann, wenn man weggehen will, dann geht es einem schlecht.
जब आपको बाहर जाना होता है तो तबीयत खराब हो जाती है।
Ich bin wenig äh, an öffentlichen Veranstaltungen, weil es eigentlich viel zu viel Trubel und teilweise auch zu laut.
मैं सार्वजनिक सभाओं में नहीं जा पाती क्योंकि वहाँ भीड़ होती है और शोर शराबा भी। मेरे लिए ये बहुत थकाने वाली बात है।
Und das ist mir alles zu anstrengend.
बचपन से ही कैस्टीन हेनिंग को सिरदर्द की शिकायत है। उम्र बढ़ने के साथ वह और भी तकलीफदेह हो गया है। चौवन वर्षीय कैस्टीन को माइग्रेन के अलावा पूरे सिर में होने वाला हल्का दर्द भी रहता है। कौन सा सिरदर्द कब हावी है वह ठीक ठीक बता सकती हैं।
Also der Spannungskopfschmerz ist immer ein Druck.
पूरे सिर में होने वाला दर्द एक दबाव जैसा होता है।
Es ist kein Hämmern, sondern es ist ein Druck, als ob man irgendwo zusammen was Enges im Kopf hat.
सिर में हथौड़े जैसा नहीं चलता, बल्कि एक दबाव सा होता है जैसे कि सिर की चारों ओर कुछ दब रहा हो।
Und die Migräne, die kommt eigentlich entweder auf der rechten Seite oder linken Seite und das ist ein Pochen oder Hämmern im Kopf.
माइग्रेन कभी सिर की दाईं ओर होता है तो कभी बाईं ओर, जैसे कि सिर में कोई हथौड़े मार रहा हो।
कैस्टीन हेनिंग का माइग्रेन अब कंट्रोल में है। इसमें इलाज का भी योगदान है। वह माइग्रेन के लिए विशेष दवाएँ लेती हैं जिसे ट्रिप्टेन कहते हैं, और हर तीसरे महीने वे बोटॉक्स की लो इंटेंसिटी इंजेक्शन लेती हैं। इसके बावजूद उन्हें लगभग हर रोज पूरे सिर में दर्द की शिकायत रहती है। हालाँकि उसकी तीव्रता पहले जैसी नहीं है। सिरदर्द में उन्हें मैनुअल Therapy से मदद मिलती है। हफ्ते में कम से कम एक बार वे फिजियोथेरेपी के लिए जाती हैं। उनके कंधे और गर्दन की मांसपेशियाँ सख्त हो गई हैं। ऐसा सिरदर्द के मरीजों के साथ अक्सर होता है।
Beim Spannungskopfschmerz muss man natürlich jetzt auch noch mal genauer gucken, wo diese Spannung herkommt.
तनाव वाले सिरदर्द के मामले में ठीक से देखना पड़ता है कि तनाव कहाँ से आ रहा है।
Eine Spannung hier im Nacken kann ihre Ursache ganz woanders haben.
गर्दन के इलाके में तनाव का स्रोत कहीं और हो सकता है, इसलिए इसकी ठीक से जांच करनी होती है।
Da muss man ganz genau untersuchen. Die kann ihre Ursache im Stress haben, in Angststörungen.
उसकी वजह मानसिक तनाव हो सकती है, किसी चीज़ से डर हो सकता है, कई कारण हो सकते हैं।
Da gibt es ganz vielfältige Sachen. Mal die Hände so vor den Körper.
Mhm.
Einmal rumwickeln.
Mhm. Zu Hause eben muss ich es weitermachen.
कैस्टीन हेनिंग को पता है कि ये Therapy उन्हें घर पर अकेले भी करनी होगी।
Das ist eben, das muss.
सिर्फ हफ्ते में एक बार फिजियोथेरेपी के लिए आने से काम नहीं चलेगा, ताकि गर्दन और कंधे की मांसपेशियाँ खुल सकें।
Also ich kann nicht sagen, jetzt habe ich keine manuelle Therapie, sondern ich muss zu Hause was machen.
पिछले कई सालों से वे बहुत सारी दवाएँ लेती रही हैं, लेकिन इनसे उनकी सिरदर्द की समस्या और भी बढ़ गई है।
Da habe ich ständig Medikamente genommen, um den Tag zu überstehen.
मैं लगातार दवाई लेती थी ताकि मेरा दिन किसी तरह बीत सके।
Und da musste ich dann natürlich eine Kur machen, dass ich davon wegkomme, weil zu viel Schmerztabletten entstehen noch mehr Kopfschmerzen.
फिर मुझे दवाओं से छुटकारा पाने के लिए रिहैब में जाना पड़ा, क्योंकि दर्द की दवाएँ और ज़्यादा सिरदर्द पैदा करती हैं। उसका असर उल्टा ही होता है।
Also das bewirkte genau das Gegenteil.
दवाओं की आदत से छुटकारा पाना आसान नहीं था, लेकिन कैस्टीन उन लोगों में नहीं है जो हार मान लेते हैं। वे एक बड़े सरकारी दफ्तर में काम करती हैं। अगर सारा समय सिरदर्द होता रहे तो काम करना बड़ी चुनौती है।
Ja, früher bin ich nach Hause gekommen, es musste immer alles gleich gemacht werden.
पहले मैं घर लौटती थी और सारा काम करती थी।
Bin früh morgens aufgestanden, habe schon alles gemacht.
सुबह जगती थी तो सारा काम करके ही दफ्तर जाती थी। कोई कुछ करने को कहता तो ना नहीं कहती, लेकिन अब मैं हड़बड़ी के बदले थोड़ा आराम से सब कुछ करती हूँ।
Und wenn einer was wollte, ich habe auch nicht Nein gesagt. Und jetzt äh, gehe ich es ruhiger an.
सबसे बढ़कर कैस्टीन वही करती हैं जो उन्हें अच्छा लगता है और जिसमें उन्हें सुकून मिलता है।